हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
एक तरफ जहां अनीता पुराने ख्यालात की थी, तो वहीं दूसरी तरफ उसकी बहू धानी एक मॉडल थी जिसके चर्चे पूरे मोहल्ले में थे। तो क्या अनीता अपनी बहू के मॉडलिंग करियर में उसका साथ देगी या उसे अपने घर से निकाल देगी? वहीं दूसरी तरफ धानी अपने ससुराल वालों को अपने मॉडलिंग करियर के लिए मना पाएगी या अपने करियर और सपनों के साथ समझौता करके उसे भूल जाएगी? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए चलते हैं कहानी की ओर। अनीता अपने एक लौते बेटे दिवेश की शादी धानी नाम की लड़की से करवाकर उसे अपने घर की बहू बनाकर लाती है। अनीता धानी के घर में आने से बहुत खुश थी, जिसके चलते कुछ समय बाद ही वो अपनी बहू की मुंह दिखाई का फंक्शन रखती है और सभी मोहल्ले वालों को बुलाती है। अपनी बहू के कमरे में जाकर वो उससे कहती है,
बहू, आज मैंने घर में तेरी मुंह दिखाई का फंक्शन रखा है, थोड़ी देर बाद अच्छे से तैयार होकर नीचे आ जाना।
माँ जी, अभी कुछ दिन पहले ही तो हमारी शादी हुई है, सभी लोगों ने तो हमें देखा ही हुआ है, तो फिर ये मुंह दिखाई की रस्म क्यों? फिर से इतनी भारी भारी ज्वेलरी पहननी पड़ेगी मुझे, मुझसे इतनी भारी ज्वेलरी नहीं पहनी जाती।
मैं जानती हूँ बहू कि तू बड़े मॉडर्न ख्यालात की है, लेकिन हम लोग तो भाई बहुत साधारण है। मैं भी तो दूसरों के घरों में मुंह दिखाई के लिए गई थी ना, तो फिर जब मेरे घर में नई नई बहू आई है तो मैं उसकी मुंह दिखाई की रस्म क्यों नहीं करूंगी? बहुत लोग ऐसे हैं जो कि शादी में नहीं आ पाए, तो अगर मैं मुंह दिखाई की रस्म नहीं करूंगी ना तो सभी गली की औरतें मुझ पे शिकायत करेंगी।
माँ जी, अभी शादी की और कितनी रस्में बाकी हैं, मैं तो शादी की रस्में करते करते थक चुकी हूँ। अब एक ही बार में बता दीजिए कि मुझे और कितनी रस्में करनी है। ये रोज रोज मुझसे इतनी भारी भारी गहने नहीं पहने जाते।
बहू, बस ये आखिरी रस्म है तेरी, इसके बाद मैं तुझे कोई रस्म करने को नहीं कहूंगी। बस इस बार मेरी बात की इज्जत रख ले, वरना मोहल्ले की औरतें थूकेंगी मुझ पर।
माँ जी, आप ऐसा मत कहिए और आपकी बातों का मान रखना मेरा फर्ज है। आप चलिए, मैं तैयार होकर आती हूँ।
धानी की बात सुनकर अनीता खुश हो जाती है और वहां से चली जाती है। कुछ देर में गली की सभी औरतें मुंह दिखाई की रस्म के लिए अनीता के घर में इकट्ठा हो जाती हैं। तभी धानी साड़ी पहने घूंघट लिए तैयार होकर बाहर आती है, जिसका फिगर और हाइट देखकर गली की सभी औरतें दंग रह जाती हैं। तभी उन सभी पड़ोसनों में से उसकी शीला नाम की पड़ोसन हंसते हुए कहती है,
क्या बात है अनीता, तेरी बहू की हाइट और फिगर तो बिल्कुल हीरोइनों की तरह है। मेरी पसंद की हीरोइन Disha Patani जैसी। हाँ तो आजकल की लड़कियां किसी हीरोइन से कम है क्या? अगर फिगर को मेंटेन करने के लिए खाना पीना छोड़ देती हैं तो कभी एक्स्ट्रा फैट भी नहीं रखती अपने शरीर में।
Disha Patani का तो बिल्कुल जीरो फिगर है और तेरी बहू का फिगर भी बिल्कुल उसी की तरह ही है। तेरे बेटे की तो किस्मत खुल गई इतनी अच्छी बीवी पाकर।
अरे शीला बहन, तुम बिना बहू का मुंह देखे सिर्फ उसकी फिगर और हाइट की ही तारीफ करती रहोगी या उसकी मुंह दिखाई की रस्म करके मुंह भी दिखाओगी?
हाँ हाँ, ये लोग सही कह रहे हैं, बहुत देर हो रही है, पहले रस्में पूरी कर लेते हैं वरना शुभ मुहूर्त निकल जाएगा। बाकी मेरी बहू सुंदर है, मुझे पता है, बताने की ना जरूरत नहीं है।
अनीता इतना कहकर अपनी बहू को सोफे पर बिठा देती है, जिसके बाद मोहल्ले की सभी औरतें एक एक करके धानी का घूंघट उठाकर मुंह दिखाई की रस्म को पूरा करती हैं। सभी लोगों के मुंह से अपनी बहू की तारीफ सुनकर अनीता को बहुत खुशी होती है। समय बीतता है, तभी एक दिन सुबह के समय धानी टी शर्ट और ट्राउजर पहनकर जिम जाने के लिए निकलती है। तभी अनीता उसे रोकते हुए कहती है,
बहू तू कहाँ जा रही है, वो भी ऐसे मर्दाना कपड़े पहनकर? इतनी सुबह हो गई है, तू अभी तक नहाई नहीं।
माँ जी, मैं जिम जा रही थी। इन शादी की रस्मों के चक्कर में मैं अपनी फिटनेस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाई हूँ, लेकिन अब मैं और रिस्क नहीं ले सकती अपनी फिटनेस के साथ। इसी के तो पैसे हैं।
मैं कुछ समझी नहीं बहू, तू कहना क्या चाहती है? तुझे जिम जाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ लड़कियों का कोई जिम है ही नहीं, और तू वैसे ही इतनी फिट है, तुझे जिम जाने की क्या जरूरत?
माँ जी, जिम जाती हूँ तभी फिट हूँ, और रही बात लड़के और लड़कियों की, तो जिम अपने आप को फिट रखने के लिए जाते हैं। ये जिम लड़के का है या लड़की का, ये डिसाइड करने नहीं।
अरे फिर भी बहू, हमारे मोहल्ले की औरतें जिम नहीं जाती, यहाँ सिर्फ लड़के ही जाते हैं। और वैसे भी ऐसे कपड़े पहनकर तुझे मोहल्ले की औरतों ने देख लिया ना तो तेरी जगह मुझे ताने मारेंगी। और Disha Patani जैसी बहू बोल बोल कर तुझे जो हमने सर पर चढ़ा दिया है ना, अब तू खुद को हीरोइन समझने लगी है।
माँ जी, हर चीज़ में आप मोहल्ले वालों के पीछे क्यों पड़ जाती हो कि वो क्या सोचेंगे? इतना टाइम आज के ज़माने में किसी के पास नहीं है जो आपकी तरह हमेशा दूसरों के बारे में सोचता रहे। हटिए, मुझे जाने दीजिए, लेट हो रहा है।
धानी इतना कहकर अपनी सास की बात को काटते हुए जिम चली जाती है, जो चीज़ अनीता को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और वो अपने बेटे के कमरे में जाती है और उसे धानी की हरकतों के बारे में बताती है। जिसके बाद कुछ देर में धानी जब जिम से वापस आती है तो दिवेश उससे कहता है,
धानी, आज जो तुमने माँ के साथ किया है वो दोबारा नहीं होना चाहिए। तुम्हें उनकी बात को काट कर जिम नहीं जाना चाहिए था। वो जो कह रही थी सही कह रही थी। ये तुम्हारी मॉडर्न सोसाइटी नहीं बल्कि हमारा मिडिल क्लास मोहल्ला है।
हद है आपकी भी तो। आप क्या चाहते हैं कि मोहल्ले वालों की छोटी सोच के चलते अपना लाइफस्टाइल बदल दूं? ऐसा तो कभी नहीं होगा। जब उन्हें मेरे कपड़े पहनने से, जिम जाने से प्रॉब्लम है, तो जब उन्हें मेरी मॉडलिंग का पता चलेगा तो वो क्या करेंगी? तब तो उस टाइम वो मुझे मॉडलिंग छोड़ने के लिए भी कह देंगी।
ऐसा कुछ नहीं है, बस माँ थोड़े पुराने ख्यालात की है। उन्हें अगर हम प्यार से समझाएंगे ना तो वो समझ जाएगी। अगर उनकी बात को टाल कर हम अपनी चलाएंगे ना तो उनको बुरा लगेगा। इसलिए प्लीज़ कुछ ही दिन की बात है, समझ लो।
दिवेश के समझाने पर धानी उसकी बात मान लेती है और ऑनलाइन वर्कआउट की कुछ मशीनें घर पर मंगवा कर ही घर में ही वर्कआउट करना शुरू कर देती है। समय बीतता है। तभी एक रोज शाम के समय अनीता मार्केट से घर लौटती है तो देखती है कि उसके घर के आगे औरतों की भीड़ लगी होती है। तभी वो उनके पास जाती है और देखती है कि धानी घर के अंदर छोटे छोटे कपड़े पहनकर फोटो शूट करवा रही थी। तभी उसकी एक पड़ोसन शीला उससे कहती है,
अनीता, मैंने तो तेरी बहू को उसकी फिगर और हाइट देखकर अपनी पसंद की हीरोइन Disha Patani की पदवी दी थी। मुझे क्या पता था कि वो अपने आप को सच में ही Disha Patani समझने लगेगी।
हाय दैया, ये सब क्या हो रहा है इस घर में? मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
अरे मेरी पागल सहेली, तेरी बहू का फोटो शूट चल रहा है। इसकी ये सभी तस्वीरें बड़े बड़े पोस्टर बनकर मोहल्ले के शहर के हर कोने में लगेगी, जैसे हीरोइनों की लगती है। तेरी बहू तो सच में Disha Patani जैसी बहू निकली। उसकी भी इंस्टाग्राम पर बहुत सारी पिक्स हैं, ऐसे छोटे छोटे कपड़ों में। सोच तेरी क्या इज्जत रह जाएगी पूरे मोहल्ले में, सब तेरा मजाक बनाएंगे।
नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। मैं कभी ऐसा नहीं होने दूंगी। मैं इसको अभी बताती हूँ।
अनीता इतना कहकर सभी मोहल्ले वालों को गुस्से में अपने घर के बाहर से भगा देती है और अंदर आकर फोटोशूट का कैमरा भी तोड़ देती है और लोगों को वहां से जाने के लिए कहती है। तभी दिवेश भी ऑफिस से घर आता है और अपने घर का माहौल देखकर मन में कहता है,
लो जी, बस यही कमी रह गई थी माँ को धानी की मॉडलिंग के बारे में पता लगने की, वो भी पूरी हो गई आज तो। माँ क्या हुआ, आप गुस्से में क्यों हैं?
तुझसे तो मैं बाद में बात करूंगी, पहले तू बता बहू, ये छोटे छोटे कपड़े पहनकर हीरोइनों की तरह फोटो क्यों खिंचवा रही है? ये सब चल क्या रहा है मेरे घर में? अगर तुझे यही बेशर्मी दिखानी है ना तो अभी निकल जा मेरे घर से।
माँ जी, ये फोटो शूट हो रहा था, मेरी फोटो मैगजीन में छपने वाली है पहली बार। उस
अच्छा, तो तुम दोनों मियाँ बीवी मिलकर मुझे धोखा दे रहे थे। मुझे एक संस्कारी और घरेलू लड़की चाहिए थी, ना कि कोई मॉडल।
अगर तुझे इस घर में रहना है ना तो तुझे अपनी ये मॉडलिंग शॉडलिंग भूलनी पड़ेगी।
माँ ऐसा मत बोलिए, मैंने धानी से वादा किया था कि उसके मॉडलिंग के सपने को मैं पूरा करूंगा, साथ ही उसका साथ दूंगा। लेकिन मुझे आपकी खुशी का भी ध्यान है माँ। कामयाबी से ना सबके मुंह बंद हो जाते हैं। जब आपकी बहू सच में हीरोइन की तरह मॉडल बन जाएगी ना, तब देखना कोई कुछ भी नहीं बोलेगा। लेकिन आपकी मर्जी के बिना सब अधूरा है माँ। आज के टाइम में सब अपने बारे में सोचते हैं, दूसरों के बारे में नहीं।
दिवेश के समझाने पर अनीता उसकी बातों को मान लेती है और अपनी बहू को मॉडलिंग करने की इजाज़त भी देती है। मोहल्ले वालों की सभी बातों को सुनकर अब वो अनसुना करने लगती है।
नर्मदा की बहुत चाह थी कि वो अपने बेटे विकी की शादी अपनी एक सहेली की बेटी से करवाए, लेकिन एक दिन उसका बेटा एक लड़की के साथ घर आता है और उसे आवाज लगाकर बोलता है,
माँ, ओ प्यारी माँ, जरा बाहर आओ और देखो मेरे साथ कौन आया है।
क्या हुआ? ये किसको साथ लाया है?
माँ, ये तुम्हारी बहू, मेरी पत्नी निशा है, हमने शादी कर ली।
अरे वाह मेरी समझदार औलाद, बड़ा ही नेक काम किया है। तो बेटा इसको यहाँ क्यों लाया? जब तूने शादी कर ही ली थी तो बच्चे बच्चे पैदा करके मिलवा देता।
अरे माँ, आप भी ना बड़ी ही मजाकिया हो, अब बच्चे करने के लिए घर तो आना ही था।
हाँ नालायक, ये घर तेरे बाप ने तेरी अय्याशियों के लिए ही तो बनाया था। अरे जब तुझे पता था कि मुझे तेरी शादी अपनी दोस्त की बेटी से करनी है तो तू अपनी मर्जी से शादी करके कैसे आया?
क्या माँ, मुझे नहीं करनी थी आपकी उस बैल बुद्धि पसंद से शादी। मैं निशा से प्यार करता हूँ, इसीलिए उससे शादी कर ली। अब बता दो घर में रखोगी या नहीं?
रखना ही पड़ेगा, वरना लोग कहेंगे सास ने नई नवेली बहू को घर से निकाल दिया। आओ दोनों।
नर्मदा रूखे मन के साथ अपने बहू बेटे का स्वागत करती है, जिसके बाद वो अपने बेटे से बोलती है,
अब तो गृह प्रवेश भी हो गया, बहू को बोल अपना घूंघट उठाए, और अभी तक इसने एक शब्द तक नहीं बोला। गूंगी तो नहीं है ये?
न, न, नहीं माँ, वो थक गई है, सुबह बात कर लेना।
जी नहीं, मैं तो अभी ही देखूंगी इसका मुंह। हट तू।
नर्मदा अपने बेटे को साइड करके जैसे ही अपनी नई नवेली बहू का घूंघट उठाती है तो वो देखती है कि निशा की आंखें ऐसे लाल हो रखी है मानो नशे में धुत हो। साथ ही साथ उसके मुंह पर टेप लगी थी जिससे वो कुछ बोल ना पाए। ये देखकर नर्मदा अपने बेटे को गुस्से से घूरते हुए बोलती है,
ये सब क्या है? और बहू के मुंह पर यूं टेप क्यों लगाई है तूने? और इसकी आंखें तो देख कैसे लाल हुई पड़ी है, किडनैप करके लाया है क्या?
क्या माँ, कुछ भी। अरे बोला तो थकी हुई है और पट्टी बस ऐसे ही लगाई।
ऐसे ही लगाई है ना, तो रुक मैं हटा देती हूँ।
नर्मदा जैसे ही निशा के मुंह पर लगी पट्टी को हटाती है तो वो अपने मुंह से गाड़ी की आवाज निकालते हुए इधर उधर भागने लगती है और बोलती है,
हट जाओ सारे, तेरे भाई की गाड़ी आ रही है। ए आंटी हटना।
ये क्या कर रही है? पागल बहू लाया है क्या तू?
न, नहीं माँ, वो निशा को ड्रिंक करने की आदत है और आज इसने हमारी शादी की खुशी में थोड़ी ज्यादा पी ली, बस।
हाय रे, मेरे तो भाग ही फूट गए, नशेड़ी बहू पल्ले बांध दी। रे नास पिटे, तुझे मेरी दोस्त की बेटी में तो कमियां दिख रही थी और तेरी ये खुद की पसंद तो जैसे बहुत परफेक्ट है।
अरे माँ, ड्रिंक तो आजकल हर कोई करता है, कोई बड़ी बात नहीं है।
दोनों माँ बेटों के बीच निशा आ जाती है और अपनी इमेजिनेशन वाली गाड़ी को रोकते हुए बोलती है,
ओए बैठ पीछे, आज तेरा भाई चलाएगा।
अरे तू लड़की है, इसका भाई कैसे बन गई?
ओह सॉरी सॉरी ओल्ड लेडी, आ बैठ पीछे, आज गाड़ी तेरी बहन चलाएगी।
हे भगवान, पति है वो तेरा, बहन क्यों बन रही है उसकी?
Once again sorry old lady, आ बैठ पीछे, आज गाड़ी तेरी बीवी चलाएगी।
बेबी कमरे में चलाना गाड़ी, वरना यहाँ माँ तुम्हारी गाड़ी में पंचर कर देंगी। चलो।
विक्की नशे में डूबी हुई निशा को कमरे में लेकर जाता है और उसके पीछे से नर्मदा बोलती है,
ले जा ले जा, कल बताती हूँ तेरी इस नशेड़ी बीवी को तो। हे भगवान, ये आजकल के बच्चे।
विक्की जैसे तैसे निशा को सुला देता है। अगली सुबह जब वो जागती है तो उसका सर दर्द होने लगता है। विक्की नहाने गया होता है, इसीलिए वो सीधा नीचे चली जाती है, जहां उसकी सास उसे देखकर बोलती है,
आ गई बहू रानी, तो कैसी रही तेरी कल की लॉन्ग ड्राइव?
आप कौन है?
वाह रे बहू, इतनी पीली थी क्या कल रात कि जिससे शादी करी उसी की माँ को नहीं पहचान रही?
ओह सॉरी सॉरी सासू माँ, वो क्या है ना कि मेरा सर बहुत घूम रहा है, कल रात क्या हुआ मुझे याद ही नहीं है।
हाँ हाँ, खैर वो छोड़, तुझे चाय बनानी आती है?
नहीं।
कॉफी या शरबत बनाना तो आता ही होगा?
नहीं।
फिर कुछ आता भी है या वो भी बोलेगी नहीं?
आता है ना, चखना बनाना, पैक बनाना, हुक्का बनाना।
बस बस नशेड़न, ये मेरा घर है, कोई बार नहीं।
ठीक है, तो मैं बाहर जा रही हूँ। अरे अरे सॉरी, मतलब नहाने जा रही हूँ।
निशा वापस अपने कमरे में चली जाती है, लेकिन नर्मदा के बेटे की शादी की बात सारे मोहल्ले को पता लग गई थी, जिसके बाद पड़ोस की कुछ औरतें उसके घर आकर बोलती है,
अरे नर्मदा बहन, सुना है घर में नई बहू आई है, मुंह दिखाई नहीं करवाओगी?
करवाऊंगी, पर आप सब थोड़ा समय तो देती, सुबह सुबह ही आ गई।
अरे नर्मदा बहन, अब शुभ काम जितनी जल्दी निपट जाए उतना ही अच्छा है।
अच्छा ठीक है, बुलाती हूँ बहू को। शुक्र है ये सब सुबह आई हैं, बहू होश में है, कहीं कल रात को आती तो हमारी तो इज्जत ही नहीं रहती कुछ।
नर्मदा अपनी बहू को बुलाने उसके कमरे में जाती है तो वो देखती है कि निशा सुबह सुबह ड्रिंक करते हुए हुक्का पी रही है। ये देखकर वो बोलती है,
हाय राम, ये तो सुबह ही शुरू हो गई, अब क्या करूं?
इतने में बाथरूम से विक्की बाहर निकलता है और अपनी माँ से बोलता है,
माँ क्या हुआ, क्यों सुबह सुबह राम को याद कर रही हो?
अपनी बीवी को देख, ये सुबह सुबह क्या कर रही है।
निशा यार, सुबह सुबह क्यों पी ली?
बेबी मुझे पीने का शौक नहीं, पीती हूँ गम भुलाने को।
गम? अरे तुझे तो कोई गम दिया ही नहीं, बल्कि तेरे चक्कर में हमें हो जाएंगे आज।
दो घुट पिला दे सासू माँ, बाकी मेरे तो छोड़ दे।
पूरी बोतल गटक चुकी है और अब भी इसको दो घूंट चाहिए। बेटा बता क्या करूं, नीचे औरतें इसकी मुंह दिखाई के लिए आई हैं और ये अगर ऐसा मुंह लेकर गई तो हम किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं बचेंगे।
माँ ऐसा करते हैं, निशा के मुंह पर पट्टी बांध कर ले चलते हैं।
अरे मुंह तो बंद कर देगा, लेकिन इसका लड़खड़ाना और हाथ कैसे रोकेगा?
दोनों माँ बेटी सोच ही रहे होते हैं कि क्या करें। इतने में निशा कमरे से बाहर नीचे जाने के लिए निकल जाती है। थोड़ी देर में दोनों देखते हैं कि वो कमरे में नहीं है। तब वो भागते हुए बाहर जाते हैं, लेकिन निशा अब तक सबके सामने आ चुकी थी और सबको हाथ जोड़कर बोलती है,
ए और लेडीज, प्रणाम स्वीकार करो।
हाय हाय, ये नर्मदा की बहू ऐसे झूम क्यों रही है?
ऐसा लग रहा है ये नशे में है। हाय हाय, मतलब इसने पी हुई है।
नो नो नो, मैं पी नहीं है, मैं पी नहीं है। हाँ जी, मैनू पिला दी गई है।
हाय हाय, सत्यानाश हो, ये कैसी बहू ले आई, एक नंबर की नशेड़ी है।
हाँ, ऐसी नशेड़ी बहू के कारनामों के कारण नर्मदा बहन को कितना शर्मिंदा होना पड़ेगा।
ए lady, shut up and went over.
Nisha गाना गाते हुए अजीब सा डांस करने लगती है। ये देखकर सब औरतें अपने घर भाग जाती हैं और ये सारा ड्रामा देखकर नर्मदा और विक्की एक दूसरे की शक्ल देखते हैं और फिर नर्मदा नीचे आकर निशा से बोलती है,
ए नशेड़ी, करवा दी बेइज्जती पूरे जग में। हाय, तेरे कारनामों ने तो आज हमें कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा।
आजुमा, आपका मुंह वैसे भी देखने लायक नहीं है। अच्छा ही है ना, लोगों को डरावनी चीजों से छुट्टी मिल जाएगी।
क्या कहा? मेरा मुंह डरावना है? रुक, तेरा नशा उतारती हूँ अभी।
माँ माँ माफ कर दो, दोबारा नहीं पिएगी ये, पक्का माफ कर दो इसको।
इसके साथ तो तू भी पिटेगा, रुक जरा।
नर्मदा हाथों में झाड़ू लिए निशा के करीब आने लगती है और बोलती है,
आज तेरा सारा नशा ना उतारा ना तो मेरा नाम भी नर्मदा नहीं।
और सासू माँ, मुझ पे हाथ उठाया ना तो देख लेना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
जब से तू इस घर में आई है तेरे से बुरा तो कोई है भी नहीं। रुक, तेरा नशा उतारती हूँ।
नर्मदा जैसे ही निशा को मारने जाती है, वो उसका हाथ पकड़कर झाड़ू छीनते हुए बोलती है,
सासू माँ, मैं आपको दिखाती हूँ मारना क्या होता है।
निशा अपनी सास को झाड़ू से मारने लगती है, ये देखकर विक्की उसे रोकता है और हाथ से झाड़ू छीनकर उसे एक थप्पड़ मारते हुए बोलता है,
तुमको शर्म नहीं आई निशा, माँ पर हाथ उठाते हुए?
अब उसको क्या बोलता है, सारी गलती तो तेरी है। एक ऐसी लड़की को मेरे मत्थे मार दिया जो सिर्फ नशे में धुत रहती है।
हाँ माँ, मुझे माफ कर दो, मैं निशा से प्यार करता था, इसीलिए उसकी इस आदत को जानते हुए भी उससे शादी करी। सोचा था वो शादी के बाद पीना छोड़ देगी, लेकिन
देख बेटा, जो हुआ सो हुआ, अब आगे क्या करना है ये सोच। इसका ऐसे रोज रोज नशे में धुत रहना हमारी बदनामी करवाएगा और कुछ नहीं।
मैं निशा को नशा मुक्ति केंद्र ले जाऊंगा और अब ये इस घर में वापस तब ही आएगी जब इसकी नशे की आदत बिल्कुल छूट जाएगी।
विक्की अपनी पत्नी निशा को नशा मुक्ति केंद्र ले जाता है, जहां कुछ समय रहने के बाद निशा की ड्रिंक करने की आदत छूट जाती है और वो वापस अपने ससुराल में आकर अपनी हरकतों के लिए नर्मदा से माफी मांगती है और एक नई जिंदगी की शुरुआत करती है।
उफ, क्यों होती है इतनी सर्दी? हे भगवान, ठंडा मौसम हो तो अच्छा लगता है, लेकिन इतनी भी ज्यादा ठंड नहीं होनी चाहिए कि कोई काम करने का मन ही ना करे। काम नहीं करूंगी तो सासू माँ सुना सुना कर कानों से खून निकाल देंगी मेरे।
कनिका की शादी क्षितिज से बड़ी ही धूमधाम से होती है। शादी के बाद एक अच्छी बहू की तरह कनिका अपने ससुराल की सारी जिम्मेदारियों को संभाल लेती है, पर जैसे ही सर्दियों का मौसम आता है कनिका के काम करने की स्पीड पर ब्रेक लग जाता है। ऐसे ही दिसंबर का महीना आता है, चारों तरफ कोहरा और ठंडी हवा बहने लगती है। कनिका अपने रूम की खिड़की को जरा सा खोलकर उसमें से अपनी उंगली को बाहर निकालती है और चिल्लाकर बोलती है,
हाय हाय हाय, ठंडी ठंडी ठंडी, नहीं नहीं नहीं, बाहर नहीं जाऊंगी, बाहर नहीं जाऊंगी, बाहर बहुत ठंडा बहुत ठंडा, आज तो नहाना तो बिल्कुल ही नहीं है मैंने।
कनिका इतना बोलकर कंबल में दुपक कर बैठ जाती है। तभी वहां उसकी सास मेनका आती है और कनिका से बोलती है,
बहू, तू क्या जच्चा की तरह कंबल में दुबक कर बैठी है? चल नीचे, काम करना है बहुत सारा।
माँ जी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज मुझसे कोई काम नहीं होगा।
अरे मैं सब जानती हूँ तेरे बहाने, एक नंबर की आलसी है तू। अब उठ जा और काम पे लग जा, समझ गई?
माँ जी प्लीज।
तू उठ रही है या ठंडा पानी गिरा दूं तेरे ऊपर और पंखा चला दूं?
नहीं माँ जी, आ रही हूँ, आप चलिए।
मेनका वहां से जाती है और कनिका आलस भरे मन से कंबल में से बाहर निकलती है और जल्दी से शॉल, टोपी, जुराब पहनकर एकदम बर्गर की तरह पैक हो जाती है और मेनका के पास जाती है। उसे ऐसा देखकर मेनका हंसते हुए बोलती है,
अरे क्या बनी हुई है ये तू?
सारी दिल्ली की सर्दी तुझे ही लग रही है क्या?
माँ जी, आपको काम करवाना है मुझसे या नहीं?
अरे काम का तेरे इस हुलिये से क्या लेना देना है?
लेना देना बाद में देखा जाएगा। मुझे ठंड लगती है और ठंड में मुझे आलस आता है, इसीलिए मैंने इतनी सारी चीजें पहनी है ताकि मुझे ठंड ना लगे और मैं काम कर सकूं।
अरे ठंड में तो तेरा दिमाग जम गया है, ये इतना ताम झाम पहनकर कैसे काम करेगी तू? पगला गई है क्या?
माँ जी, आपको मुझसे काम करवाना है ना तो अपनी सलाह मत दीजिए अब मुझे।
मेनका वहां से चली जाती है और कनिका खुद को और कपड़ों को संभालती हुई घर के कामों में लग जाती है। वो पूरा किचन साफ करती है और लास्ट में बर्तन धोने के लिए जैसे ही सिंक का टैप ऑन करती है, उसके नीचे हाथ रखते ही वो चिल्ला कर बोलती है।
बचाओ बचाओ, मैं जम गई।
कनिका की आवाज सुनकर मेनका भागी भागी रसोई में आती है और बोलती है।
क्या हो गया, क्यों चिल्ला रही है तू?
माँ जी, ठंडा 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 पानी, मेरे हाथ बर्फ हो गए।
पर बर्तन तो तूने एक नहीं धोया, सारे वैसे ही पड़े हैं।
माँ जी, गर्म पानी से धो लूं बर्तन प्लीज, इतना तो रहम खा लो मुझ पे।
हाँ हाँ ठीक है, धो ले, और जरा जल्दी जल्दी हाथ चला।
मेनका वापस से अपने रूम में जाती है और कनिका गर्म पानी करके दो सौ की स्पीड में सारे बर्तन धो देती है और जल्दी से अपने कमरे में आकर रजाई में बैठ जाती है। ऐसे ही वक्त बीतता जाता है। बढ़ती ठंड के साथ साथ कनिका का आलस भी बढ़ रहा था। ऐसे ही एक दिन कनिका कंबल ओढ़े सोफे पर बैठकर टीवी देख रही थी। तभी वहां उसका पति क्षितिज आता है। इतना कहकर क्षितिज किचन में जाता है और जल्दी से दो कप चाय बनाकर लाता है और कनिका को देता है। दोनों ऐसे ही बातें कर रहे होते हैं। तभी वहां मेनका आती है, जिसे देखकर दोनों शांत हो जाते हैं। ये सब देखकर वो बोलती है।
क्या हो गया, मुझे देखकर तुम दोनों की बत्ती सी अंदर कैसे हो गई?
हाँ कुछ नहीं माँ जी, बस ऐसे ही हंस रहे थे।
तो तू अपना मुंह बंद रख, आलस की दुकान। क्षितिज, तू इसे कुछ समझाता क्यों नहीं है? इसे जरूरत से ज्यादा ही ठंड लगती है, सारा सारा दिन कंबल में बैठी रहती है। इतना आलस अच्छी बात नहीं होती है।
कनिका, माँ ठीक कह रही हैं, इतना आलस करना हमारी सेहत के लिए हानिकारक है। हमें खुद को एक्टिव रखना चाहिए ताकि चुस्ती फुर्ती बनी रहे।
कनिका दोनों की बातें सुनकर चली जाती है और अपने कमरे में जाकर आराम से बसर जाती है। ऐसे ही सबके समझाने पर भी कनिका अपना आलस छोड़ने को तैयार नहीं होती। पहले तो वो बस घर के कामों में ही आलस दिखाती थी, पर अब वो खुद की साफ सफाई में भी आलस दिखाने लगती है। ऐसे ही एक हफ्ता बीत जाता है और ठंड के चलते वो नहाती नहीं है। वो बस डेली बाथरूम में जाती और गीले रुमाल से अपने मुंह को साफ करती और कभी-कभी तो वो भी नहीं करती और ऐसे ही मेकअप करके रेडी हो जाती।
एक दिन दोनों सास बहू धूप में बैठे मूंगफली खा रहे होते हैं। तभी मेनका बोलती है। मेनका की बात सुनकर कनिका जल्दी से अपने रूम में जाती है और बाथरूम में घुस जाती है। उसके बाद वो नहाकर बाहर निकलती है और खुद से बोलती है।
राम राम राम, आज माँ जी की वजह से मुझे नहाना पड़ गया, लेकिन अब आने वाले पंद्रह दिन तक नहाने की छुट्टी।
ऐसे ही वक्त बीतता जाता है और कनिका का आलस बढ़ता ही जाता है, जिसके चलते वो नहाना, ब्रश करना सब कुछ छोड़ देती है और सारा सारा दिन बस रजाई में पड़ी रहती है, जिसके चलते धीरे धीरे उसकी बॉडी को फंगल इन्फेक्शन हो जाता है और उसकी बॉडी पर छोटे छोटे लाल दाने निकल आते हैं, जिन पर बहुत ही ज्यादा खुजली होने लगती है। साथ ही उसके सर में भी खुजली होने लगती है, क्योंकि गंदगी की वजह से उसके सर में जुएं पड़ गई थी। साथ ही उसकी तबीयत भी अब खराब होने लगती है। उसको इस हाल में देखकर मेनका उसे सुनाते हुए बोलती है।
अरे नालायक, तुझे कितना समझाया पर तू नहीं समझी। यह सब तेरे आलस की वजह से हो रहा है। कितना कहा तुझे, लेकिन तू अपने मन की ही करती है। देख कैसे सड़ रही है अब तू। अरे अभी भी वक्त है, अपने शरीर का ख्याल रख ले।
हाँ कनिका, आज तुम जिस हाल में हो ये सब तुम्हारी खुद की गलती है। माना कि तुम्हें ठंड लगती है, काम करने का मन नहीं करता, पर ऐसे बैठे रहने से, खुद को साफ सुथरा ना रखने से क्या मिला तुम्हें? उल्टा तुम बीमार और पड़ गई। मेरे ख्याल से अब तुम्हें समझ आ गया होगा कि आलस करना कितना ज्यादा हानिकारक है।
प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, अब से मैं कभी आलस नहीं करूंगी और अपना बहुत ध्यान रखूंगी।
क्षितिज और मेनका कनिका को माफ कर देते हैं, जिसके बाद सर्दी हो या गर्मी, धूप हो या बरसात, कनिका रहती हर मौसम साफ। इस तरह कनिका अपने आलस को हमेशा के लिए खुद से दूर कर देती है।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।